हेलो दोस्तों, स्वागत करती हूँ आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Ramneer classes में। क्लास सिक्स की गणित की वर्कशीट हम सॉल्व करेंगे आज की। डेट आपको यहाँ लिखनी है तेरह बारह दो हज़ार इक्कीस। अध्याय है चौथा, आधारभूत ज्यामिति अवधारणाएं। टॉपिक है पार्ट वन एंड टू। तो यहाँ पर देखेंगे पांच क्वेश्चन कक्षा छठी की गणित के ज्यामिति अवधारणाओं के। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें, लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें जिससे नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। क्वेश्चन नंबर एक है, प्रतिच्छेदी रेखाएं किसे कहते हैं? तो इसका उत्तर आपको लिखना है, ऐसी रेखाएं जो एक दूसरे को प्रतिच्छेद करती हैं या काटती हैं। जैसे कि दो रेखाएं हैं, वो एक दूसरे को किसी एक बिंदु पर मिलती हैं तो वो कहलाएंगी प्रतिच्छेद रेखाएं। ठीक है, समांतर रेखा किसे कहते हैं? तो ऐसी दो रेखाएं जो एक दूसरे के समांतर हों या जिनके दूरी, जिनके बीच की दूरी प्रत्येक बिंदु पर समान हो और जो आगे बढ़ाने पर एक दूसरे को नहीं काटती हैं तो उन्हें हम प्रतिच्छेद रेखाएं कहते हैं। फिर से सुन लीजिएगा, ऐसी रेखाएं जो जिनके बीच की दूरी समान होती है और जो आगे बढ़ने पर एक दूसरे को नहीं काटेंगी या एक दूसरे से नहीं मिलेंगी, उन्हें हम प्रति समांतर रेखाएं कहते हैं। ठीक है, तीसरा है, निम्न में से होकर कितनी रेखा खींची जा सकती है? एक बिंदु। तो एक बिंदु से होकर, एक बिंदु से होकर आप अनंत रेखा खींच सकते हैं। ठीक है, कितनी भी खींच सकते हैं जो एक बिंदु से गुजरती हों। दो बिंदु, दो बिंदुओं के मध्य में एक ही रेखा खींचते हैं जिसे हम रेखाखंड कहते हैं। चौथा है, निम्न परिस्थितियों के लिए एक आकृति बनाइए और उचित, उचित रूप से नामांकित कीजिए। बिंदु पी रेखाखंड ए बी पर स्थित है, तो ए बी रेखाखंड पहले बनाएंगे। देखिए जैसे ये ए है और ये बी है, यहाँ पर देखिए फिर से एक रेखाखंड बनाना है ए और बी। ठीक है, बिंदु पी स्थित है तो यहाँ पर कोई से भी जगह पर हम बिंदु पी ले लेते हैं, कोई भी बिंदु पी यहाँ पर आप प्रदर्शित कर सकते हैं। फिर है रेखाखंड ओ पी तथा ओ क्यू बिंदु ओ पर मिलते हैं। अब देखिए ओ पी, ओ से ये ओ है, ये पी है और ये ओ क्यू है। ओ क्यू और ओ पी ये बिंदु ओ पर मिलते हैं, ये बिंदु ओ पर मिलते हैं। तो ये इस तरह आप आकृति बनाएंगे तो ये कोण की आकृति बन जाएगी। फिर है किरण तथा रेखाखंड में क्या अंतर है, तो देखिए इसका उत्तर, दो निश्चित बिंदुओं के बीच खींची गई रेखा को रेखाखंड कहते हैं, यह अनंत तक नहीं बढ़ती है। और किरण एक ऐसी रेखा है जिसके केवल एक सिरे में तीर का निशान हो, उसे किरण कहते हैं, यह अनंत तक बढ़ सकती है। जैसे आपको मैंने पहले ही बताया, रेखाखंड दो बिंदुओं के बीच सीमित होता है और किरण है जो एक बिंदु से प्रारंभ होकर अनंत तक जाती है, आगे तीर का निशान ये दर्शाता है कि आगे अनंत तक बढ़ सकती है। तो ये मुख्य अंतर हो गया रेखाखंड और किरण में।
देखिए, समांतर रेखाओं को भी यहाँ से भी लिख सकते हैं। समांतर रेखा किसी समतल में बनी ऐसी रेखा होती है जो कभी नहीं मिलती है। ये तभी संभव है जब इनकी आपस की दूरी बराबर हो। ठीक है, तो ये मैंने आपको पहले ही बताया था। इस तरह हमने देख लिया है पाँच क्वेश्चन कक्षा छठी की गणित के। आशा करती हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। जल्द मिलेंगे अगली वीडियो में।